कॉस
हेलो दोस्तों, जैसा कि आप इस क्वेश्चन में देख रहे हो कि आयु ए का मान दिया हुआ है minus one, two, three, five, seven, nine, minus two, one one और आयु बी का भी मान दिया हुआ है
cos two x two x तो और वाले करने वाले तो और प्लस वन तो हम यहाँ पे क्या
minus four, one, minus five, one, two, zero, one, three, three.
हो जाएगा cos x minus three equal to
तो इन दो आयु ए और बी की सहायता से हमें सिद्ध करना है, हमें सत्यापित करना है कि ए प्लस बी का जो परिवर्तित होता है वो ए परिवर्तित प्लस बी परिवर्तित के बराबर होगा।
divided by by
और ये भी सत्यापित करना है कि ए माइनस बी का जो परिवर्तित होगा वो ए परिवर्तित माइनस बी परिवर्तित के बराबर होगा।
बट हम जानते हैं cos x की वैल्यू
यहाँ आयु ए की सहायता से हम ए परिवर्तित निकाल सकते हैं। बेसिकली ए परिवर्तित होता क्या है,
टर्म हमारा तो ये पार्ट
किसी भी आयु का पंक्ति परिवर्तित आयु में उसका स्तंभ हो जाता है।
ये पार्ट हमारा नहीं हो सकता। हमारा ये इक्वल टू ज़ीरो होता है
तो यहाँ पर आयु ए दिया हुआ है और इस आयु की सहायता से यहाँ पर हम ए परिवर्तित निकालेंगे।
और जाएगा
तो ए परिवर्तित बराबर हो जाएगा minus one, two, three, five, seven, nine, minus two, one, one
n pi minus pi by two क्योंकि cos x का जो होता है वो होता है equal to pi plus minus यहाँ अल्फ़ा
और ठीक उसी प्रकार यहाँ पर आयु बी की सहायता से बी परिवर्तित का भी मान निकाल लेंगे। तो यहाँ पे बी परिवर्तित होगा
तो आंसर हो जाएगा।
minus four, one, minus five, one, two, zero, one, three, one. तो अब हम यहाँ पे आयु ए की सहायता से ए परिवर्तित का मान निकाल लिया और आयु बी की सहायता से बी परिवर्तित का मान निकाल लिया। तो अब क्वेश्चन में पूछा गया है कि ए प्लस बी का परिवर्तित जो बराबर होगा वो ए परिवर्तित प्लस बी परिवर्तित के बराबर होगा, ये हमें सिद्ध करना है। तो इसे सिद्ध करने से पहले हमको ए प्लस बी का मान निकालना होगा, फिर उसके बाद ए प्लस बी का परिवर्तित निकालना होगा, देन फिर हमें ए परिवर्तित प्लस बी परिवर्तित सिर्फ सिद्ध करना होगा। तो हम पहला क्वेश्चन इसमें प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे कि ए प्लस बी का मान निकालेंगे।
तो हमारे सॉल्यूशन के अनुसार ये ऑप्शन सही हो
तो यहाँ पे ए प्लस बी का मान क्या हो जाएगा,
आई का मतलब होता है ये की तरह जो साइन है वो बिलोंग्स टू का होता है और ये आई इंटीजर होता है।
ए का पहला एलिमेंट यहाँ पे माइनस वन है और बी का पहला एलिमेंट माइनस फोर है। जब हम दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस फाइव।
अच्छा।
इसी प्रकार ए का ये दूसरा एलिमेंट टू है और इसका वन है, इसको जोड़ने पे आएगा, जोड़ने पे तीन आएगा। इसी प्रकार जब हम थ्री और माइनस फाइव को जोड़ेंगे तो यहाँ पे माइनस टू आएगा। ठीक इसी प्रकार जोड़ने पे ए प्लस बी का फाइनली प्राप्त होगा six nine nine
जैसे एग्जांपल कोई भी
minus one four two.
ये क्या दिया हुआ है?
अब ए प्लस बी की सहायता से हम ए प्लस बी का परिवर्तक निकाल सकते हैं। तो ए प्लस बी का जो परिवर्तक होगा वो वो होगा minus five three minus two six nine nine minus one four two.
Y by x square ये क्या फॉर्मूला ये एल एन एक्स आ जाएगा, ये टर्म वाई बाई एक्स, ये टर्म
और अब हमें इस क्वेश्चन में जो सिद्ध करना था वो था कि ए प्लस बी का जो परिवर्तक होगा वो बराबर होगा ए परिवर्तक प्लस बी परिवर्तक के। तो हम यहाँ पे ए परिवर्तक का भी वैल्यू निकाल लेंगे। ए परिवर्तक प्लस बी परिवर्तक बराबर हाँ ए परिवर्तक और बी परिवर्तक को जोड़ने पे ये माइनस वन और माइनस फोर को जब हम जोड़ेंगे तो यहाँ पे माइनस फाइव आएगा। फाइव और वन को जोड़ेंगे तो यहाँ पे सिक्स आएगा। माइनस टू और वन को जोड़ेंगे तो यहाँ पे माइनस वन आएगा। टू और वन को ऐड करेंगे तो यहाँ पे थ्री आएगा। सेवन और टू को ऐड करेंगे तो नाइन आएगा। वन और थ्री को ऐड करेंगे फोर आएगा। थ्री और माइनस फाइव को ऐड करेंगे तो माइनस टू आएगा। नाइन और ज़ीरो को ऐड करेंगे तो नाइन आएगा। वन और वन को ऐड करेंगे तो टू आएगा। इस तरह हम देखते हैं कि यहाँ पर जो ए प्लस बी का परिवर्तक का जो वैल्यू आया है, वही वैल्यू ए परिवर्तक प्लस बी परिवर्तक के का भी वैल्यू आया है। तो अतः हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो होगा वो ए प्लस बी का जो परिवर्तक होगा वो बराबर होगा ए परिवर्तक प्लस बी परिवर्तक के।
तो इस प्रकार जो पहला question था कि ए प्लस बी परिवर्तित बराबर होता है ए परिवर्तित प्लस बी परिवर्तित के, तो इस तरह ये पहला question सत्यापित हो जाता है। अब इसमें जो दूसरा question था, अब हम जो दूसरा question था उसमें क्या था, उसमें हमें प्रूफ करना था कि ए माइनस बी का जो परिवर्तित होगा वो बराबर होगा ए परिवर्तित माइनस बी परिवर्तित के। तो यहाँ पे एल एच एस में जो है वो है ए माइनस बी का परिवर्तित। तो हम इसका वैल्यू निकालने से पहले हम निकालेंगे कि ए माइनस बी का वैल्यू क्या होगा। तो ए माइनस बी का वैल्यू निकालने पे आता है three one eight three one eight four five nine four five nine eight nine zero eight nine zero. और अब हम इसी के सहायता से ए माइनस बी का परिवर्तन निकाल लेंगे, जो कि हो जाएगा three one eight four five nine eight nine zero. और इस तरह मेरा एल एच एस आ जाता है। एल एच एस बराबर ए माइनस बी का परिवर्तन बराबर three four eight one five nine eight nine zero. और आर एच एस बराबर है ए का परिवर्तन माइनस बी का परिवर्तन, जिसको सोल्व करने के बाद आता है three four eight one five nine eight nine zero. तो इस प्रकार हम यहाँ पे ये देख रहे हैं कि जो एल एच एस में है वही same value R H S में भी हमें प्राप्त होता है। तो हम कह सकते हैं कि एल एच एस बराबर आर एच एस, अर्थात
अब इसके बाद में
ए माइनस बी का जो परिवर्तक होगा वो बराबर होगा ए परिवर्तक माइनस बी परिवर्तक के। इस तरह जो दूसरा क्वेश्चन था वो भी सत्यापित हो जाता है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये जो क्वेश्चन था वो आप सभी को अच्छी तरह से समझ में आया होगा। Thank you.